Hello frinds, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स बात करेंगे क्रिप्टो मार्केट न्यूज़ के ऊपर। तो फ्रेंड्स जैसा कि हमेशा की तरह सबसे पहले बात करेंगे मार्केट के सेंटीमेंट के बारे में। तो फ्रेंड्स आज के दिन जो मीटर है 22 पर है, वही जहाँ तक मुझे याद है कल ये मीटर आपको 27 या 28 पर देखने को मिली थी। मतलब कि कल के मुताबिक आज जो है मीटर डाउन है। इसका मतलब मार्केट आप समझ सकते हो मार्केट लुढ़का है, और लुढ़का नहीं है, मार्केट अच्छा खासा डाउन आया है, मतलब गजब का डाउन हुआ है एक दिन के अंदर, चौबीस घंटे के अंदर की अगर हम लोग बात करें। जबकि कल के दिन ही अगर हम लोग बात करें फ्रेंड्स, तो कल मार्केट आपको पता है अच्छा खासा पंप किया था, और उस पंप के पीछे का रीजन था फ्रेंड्स 0.5% का जो रिजल्ट निकल कर आ गया था, जो कि फेड की जो रेट थी जिसका वेट बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन बड़े बड़े इन्वेस्टर कर रहे थे, जैसा कि मैंने बताया था। और जैसे ही रिजल्ट आउट हुआ तो जो लोगों ने उम्मीद कर रखा था ना, उसके मुताबिक कहीं ना कहीं उन लोगों को जो रिजल्ट निकला वो ठीक ठाक निकला या अच्छा निकला। उन लोगों को शायद उम्मीद और ज़्यादा रेट बढ़ने की थी, जबकि ये जो रेट आपको बढ़ा 0.5%, ये भी पिछले 20 सालों में अगर बात करें तो ये सबसे ज़्यादा रेट बढ़ा है। कहाँ में? तो यूएस के अंदर में। लेकिन फिर भी इस रिजल्ट के आने के बाद से क्रिप्टो मार्केट में पंप देखने को मिला, यहाँ तक कि बाकी मार्केट जो है, ऐसा नहीं क्रिप्टो मार्केट में दिखा, बाकी मार्केट में भी दिखा। तो फ्रेंड्स चलो मैं अब आपको ले चलता हूँ सीधे उस न्यूज़ पर, और वहाँ पर हम लोग बात करेंगे डिटेल्स में। मैं अपनी तरह से पूरी मेहनत करूँगा आपको अच्छे से सब कुछ समझाने में। तो वीडियो पसंद आने पर लाइक जरूर कर देना, और साथ ही साथ आपको यहाँ पर एक चीज़ और क्लियर आज हो ही जाएगा कि किस तरह से जो मार्केट्स है ना, आपको क्रिप्टो मार्केट हो या स्टॉक मार्केट हो, यहाँ की मार्केट हो या बाकी जगह के स्टॉक मार्केट हो, एक दूसरे से कैसे रिलेट करती हैं, एक दूसरे से कैसे मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल वर्क करती हैं। तो चलो फ्रेंड्स पहुंचते हैं न्यूज़ पर और वहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं कि सारा का सारा माजरा क्या है, मार्केट एक्चुअली डाउन गया तो उसके पीछे का एक्चुअल रीजन क्या है। तो फ्रेंड्स बात करें अगर ओवरऑल मार्केट कैप की, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखोगे 1.67 ट्रिलियन पर आ चुका है मार्केट, जो कि अभी तक बहुत कम देखने को, मतलब बहुत कम है मेरा कहने का मतलब है। और यहाँ पर अगर बात करें गिरावट की, तो फ्रेंड्स आप देखोगे लगभग साढ़े सात परसेंट, जो कि बहुत ज़्यादा परसेंट वाइज है ट्वेंटी फोर आवर्स की अगर हम लोग बात करें। और ये जो ओवरऑल मार्केट कैप है, इससे भी आपको अंदाज़ा लग रहा है कि भाई अच्छा खासा जो पैसा है वो मार्केट से बाहर गया, मतलब अच्छा खासा यहाँ पे सेलिंग चल रहा है। अब आते हैं अगर बिटकॉइन वगैरह का देखो, तो यहाँ पर आप बिटकॉइन का भी पोजीशन देख सकते हो, इथेरियम की पोजीशन देख सकते हो। ये आपको फ्रेंड्स है सेवन डे वाला आपको, और ये फ्रेंड्स है आपको ट्वेंटी फोर आवर वाला, मतलब जो भी यहाँ पे आपको लॉसेज वगैरह या डाउन वगैरह दिख रही है मार्केट। तो चलो फ्रेंड्स अब चलते हैं न्यूज़ पे और वहाँ से कवर करते हैं सारी जो डाउन की रीजन है उसे। तो फ्रेंड्स बात करें अगर इस वाले अपडेट के ऊपर में, तो आप यहाँ पे देखो, यहाँ पर नीचे में एक चीज़ गौर करना, यहाँ पे बोला जा रहा है वेडनेसडे जिस तरह से पूरा बुलिश था, अच्छा वाला बुलिश था, उससे कहीं ज़्यादा बियरिश निकला आपको थर्सडे का मार्केट। तो चलो फ्रेंड्स अब आते हैं नीचे में और यहाँ पे बात करते हैं क्या क्या किस तरह से हुआ है मार्केट जो डाउन चल रहा है अभी के टाइम में। अगर बात करें इतनी परसेंट जो आपको देखने को मिली, जैसा कि मैंने अभी अभी आपको दिखाया, यहाँ पे बोला जा रहा है कि एट परसेंट जो है आपको ट्वेंटी फोर आवर्स में बिटकॉइन डिक्लाइन देखने को मिला, और ये जो है आपको थर्टी सिक्स थाउजेंड जो है उसके बिलो यहाँ पर आ चुका है और यहाँ पे स्टेबल होने की कोशिश में लगा हुआ है। और यहाँ पे क्रिप्टो मार्केट के ओवरऑल अगर लॉस की बात करें तो लगभग सात परसेंट का लॉस है। इथेरियम में बोले तो यहाँ पर भी सात परसेंट का लॉस देखने को मिल रहा है। तो फ्रेंड्स आते हैं नीचे, ज़्यादा मैं टाइम आपका नहीं लूँगा, मैं पहुँचूँगा उसी मुद्दे पर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बात की जा रही है कि अगर कल के दिन की बात करें तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि क्रिप्टो एसेट प्राइस जो था वो नोटिसेबली हायर था, मतलब कि अच्छा खासा पंप किया था। और वो किस तरह से पंप किया, तो वो राइज कर रहा था जो इक्विटीज है ना उनके साथ में। तो इक्विटीज के साथ में वेडनेसडे के दिन इधर भी प्राइस जो है आपको राइज हो रहा था, जब फेडरल रिजर्व की अनाउंसमेंट आई थी, जो कि वेडनेसडे के दिन ही आई थी। वेडनेसडे के दिन मतलब काफ़ी मॉर्निंग में, हम लोग के साइड में अगर बात करें तो हम लोग के साइड में रात में, और जब मैंने वीडियो बनाया था उस टाइम भी मार्केट पंप ही था। मैंने दिखाया भी था कि चलो भाई इधर इसका आपको फेडरल रिजर्व का इधर 0.5% वाला रिजल्ट आया और इधर मार्केट आपको पंप किया। और मैंने एक चीज़ और बोला था कि भाई इसे टेम्पोररी भी आप मान सकते हो, हो सकता है मार्केट, क्योंकि कहीं ना कहीं मैंने बोला था कि ये जो मार्केट है अभी बियर मार्केट ही है, भले बीच बीच में कभी कभी पंप आता है, बट मैक्सिमम डेज की बात करो तो वो आपको ऐसे ही रहता है। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पे देखो तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि जिस तरह से इंटरेस्ट रेट इंक्रीज हुआ और जिस तरह से जो ट्रेडर्स हैं उनकी उम्मीद थी उससे कम इंक्रीज हुआ। मतलब यहाँ पे साफ तौर पे ये कहना है कि फेडरल रिजर्व की जो अनाउंसमेंट आई, जो इंटरेस्ट रेट उन्होंने बढ़ाया है 0.5%, तो वो उम्मीद से कम निकला। मतलब लोगों को उम्मीद था कि इससे ज़्यादा जो फेडरल रिजर्व की रेट है वो बढ़ सकती है, लेकिन वो 0.5% जब निकली, थोड़ी कम निकली उम्मीद से, तो जिन लोगों को भी इस चीज़ का वेट था और इस कारण से ही वो पैसा मार्केट में नहीं लगा रहे थे, तो जैसे उनको लगा अरे भाई ये तो बहुत कम निकल गया, तो बस पैसा लगाना शुरू और मार्केट पंप होना शुरू। तो फ्रेंड्स ये रीज़न था मार्केट पंप होने का। अब आओ तो यहाँ पर देखो ये जो चीज़ है यहाँ पे बोला जा रहा है कि Dow Jones Industrial Average recorded a 2.8% gain while tech stock Nasdaq registered 3.2% increase. अगर आपको नहीं पता है डो जोन्स और इसके बारे में आप गूगल कर लेना, क्योंकि एक्सप्लेन करूंगा वीडियो लंबी हो जाएगी। और ये सब स्टॉक एक्सचेंजेज है जो कि वर्ल्ड वाइड की हैं, बस बात ही खत-, बात खत्म, बाकी आपको पता होगा, नहीं तो आप देख लेना। अब यहाँ पे बात की जा रही है, नीचे में आते हैं फ्रेंड्स, कि ये तो ठीक है कि यहाँ पर भी आपको इंक्रीजमेंट देखने को मिला, लेकिन फिर अब यहाँ पे देखो कि डो जोन्स है जो नस्दाक है, इसकी प्रोनाउंसिएशन गड़बड़ हो रही है, उसके लिए माफ़ कीजिएगा भाई। यहाँ पे बोला जा रहा है कि 3.1% एंड 5% जो है आज के दिन में रिस्पेक्टिवली, मतलब इसमें 3.1% और इसमें 5% की जो है दोनों में एक ही साथ वह डाउनफॉल देखने को मिला। यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो डो जोन्स है उसका बिगेस्ट डेली गेन था 2020 का, और ये फॉलो भी हुआ बिगेस्ट लॉस सिंस 2020। मतलब जिस तरह से ये अपना परफॉर्म किया वो बिगेस्ट गेन भी था 2020 के बाद इसका, लेकिन जिस तरह से फिर से 3.1% का ड्रॉप हुआ, तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि 2020 के बाद बिगेस्ट गेन भी ये कल परसों में बनाया और बिगेस्ट लॉस भी बनाया। अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि फ्रेंड्स इसी चीज़ को फॉलो करते हुए जिस तरह से फेड के इन्फ्लेशन मेजर थे जो कि आपको 0.5% को इंक्रीज किया गया था इंटरेस्ट, अब यहाँ पे बोला जा रहा है are still very high by historical standards. तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो उम्मीद थी उससे तो ये कम निकला था, लेकिन फिर भी अगर बात करें हिस्टोरिकल स्टैंडर्ड के बारे में तो ये फिर भी जो ये रेट है ना ये बहुत ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पर साफ साफ मैंने कल न्यूज़ कवर किया तो उसमें बताया था, इसीलिए मैंने बोला था न्यूज़ अच्छे से देखा करो। उसमें लिखा था टू डिकेट्स, टू डिकेट्स मतलब क्या, मान लो लगभग 20 साल की अगर हम लोग बात करें तो उसमें ये जो रेट बढ़ा है वो सबसे ज़्यादा है।
तो फ्रेंड्स अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो things are less drastic on the crypto currency front which is expected to volatility. अब इसमें मैं एक काम करता हूँ, थोड़ा सा ढूंढ लेता हूँ मेन चीज़, फिर दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स पहले तो एक चीज़ मैं आपको ये बताऊँगा कि सिर्फ और सिर्फ क्रिप्टो मार्केट ही डाउन नहीं हुई है, जो स्टॉक मार्केट होती है ना, जिसको कि इंडियन स्टॉक मार्केट भी बाहर के स्टॉक मार्केट को फॉलो करता है। जैसे इंडियन स्टॉक मार्केट आपको पता है साढ़े नौ बजे दस बजे के करीब में ओपन होती है, बट उससे पहले ये जो डो जोन्स वगैरह का मैं बात कर रहा था, नस्दाक की बात कर रहा था, इस तरह से और भी कुछ स्टॉक मार्केट है। अगर वहाँ पे सब जगह ऐसे मीटर डाउन रहता है ना, जैसे कि और जब इंडिया ओपन होता है इंडिया का मार्केट, तो कहीं ना कहीं इन दोनों मार्केट या इन दोनों को ही नहीं और भी मार्केट है उनको फॉलो करते हुए इंडिया का भी मार्केट डाउन हो जाता है। लेकिन अगर इन दोनों मार्केट का परफॉर्मेंस ऐसे है और इंडिया के मार्केट जैसे ओपन होती है तो उस वो भी इन्हें फॉलो करते हुए थोड़ा सा ऐसे हो जाती है। इसलिए जो भी इंडियन स्टॉक ट्रेडर्स हैं वो क्या करते हैं कि सबसे पहले सुबह उठ के बाकी जो मार्केट, इंडिया मार्केट अभी ओपन नहीं हुआ, लेकिन बाकी के मार्केट जो है वो ओपन रहते हैं, तो उनकी परफॉर्मेंस को देख लेते हैं, या वो क्लोज भी होकर रहते हैं तो वो कैसा परफॉर्म किए रहते हैं उनको देखते हैं और उस हिसाब से अनुमान लगाते हैं कि इंडिया का मार्केट कैसा काम कर सकता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर बात क्या है कि क्रिप्टो मार्केट भी डाउन, स्टॉक मार्केट भी डाउन। अब यहाँ पर देखो तो ये सब जो चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे बोला जा रहा है it's now over down over twenty one percent for the year according to data from coin market cap. तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि लगभग इक्कीस परसेंट जो है बिटकॉइन वगैरह डाउन चल रहा है इस साल की अगर हम लोग बात करें कॉइन मार्केट के डाटा के अकॉर्डिंग। अब यहाँ पर कुछ स्टॉक्स के बारे में बताया जा रहा है जिससे आपको ये समझ में आ जाएगा कि आपको फिलहाल घबराने की बात नहीं है। क्यों घबराने के लिए बात नहीं है मैं ये बोल रहा हूँ, क्योंकि हर किसी का ये हाल है, मतलब हर मार्केट का ये हाल है लगभग। अगर आपको क्रिप्टो मार्केट डाउन हुआ है, अच्छा वाला डाउन हुआ है, तो बाकी मार्केट भी डाउन हुई है, तो इसलिए टेंशन नहीं लेना है। अगर सिर्फ क्रिप्टो मार्केट डाउन होता, बहुत जबर-, ज़बरदस्त डाउन होता, बाकी सारी मार्केट डाउन नहीं हुई है, तो ज़्यादा टेंशन लेते। सारे मार्केट पे ही असर पड़ा है। जिस तरह से सारे मार्केट फेड के रिजल्ट के बाद, जैसे फेड का रिजल्ट हुआ सारे मार्केट ऐसे हुए, क्रिप्टो भी हुआ, फिर सारे मार्केट डाउन हुए, क्रिप्टो भी हुआ। इसलिए अब यहाँ पे देखो, बस यहाँ पे ख़त्म करते हैं खेल। यहाँ पे देखो कि अल्फ़ाबेट जो है कंपनी वो कितनी से डाउन चल रही है, तो ट्वेंटी परसेंट। साथ ही साथ देखो माइक्रोसॉफ्ट जो है उसे कितने का लॉस हुआ है अभी, तो सेवनटीन परसेंट। ये सब शेयर प्राइस है। और यहाँ तक कि फेसबुक मेटा जो है उसे थर्टी फोर परसेंट हुआ है। अब किस समय से, तो यहाँ पे टाइम एक चीज़ जरूर देखना, एक दिन की ये नहीं है फ्रेंड्स। यहाँ पे आप देखो since the start of the year, since the start of the year मतलब ये साल जब से शुरू हुआ है तब से अगर इनके अभी तक की बात करें तो ये आप मान सकते हो, हो सकता है क्वार्टर वन के रिजल्ट हो, क्योंकि जनवरी से लेकर मार्च तक क्वार्टर वन आता है। तो फ्रेंड्स ये जो है आपको क्वार्टर वन के रिजल्ट हो, तो सबकी अगर रिजल्ट आप देखो, बड़ी बड़ी कंपनीज है, ट्वेंटी परसेंट का लॉस, सेवेंटी परसेंट का लॉस, थर्टी फोर परसेंट का लॉस, इस तरह से यहाँ पे लॉस देखने को मिल रही है। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी और मैंने जिस तरह से आपको एक एक चीज़ समझाने की कोशिश की है लगभग समझ में भी सब कुछ आ ही गया होगा। तो फ्रेंड्स अब मुझे बदले में आपसे कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ एक लाइक कर दो और चैनल पर मेरे नए हो तो सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मार्केट की जितनी भी न्यूज़ होती है, पॉजिटिव न्यूज़ हो, निगेटिव न्यूज़ हो, छोटी से छोटी न्यूज़, बड़ी से बड़ी न्यूज़, इंडिया की न्यूज़, इंडिया से बाहर की न्यूज़, सारी न्यूज़ मैं कवर करता हूँ और अपने हिसाब से अच्छे से समझाने की कोशिश भी करता हूँ। तो एक लाइक तो कर ही दो।